हेलो दोस्तों आप सब का स्वागत है हमारे चैनल प्रोडक्ट रिव्यू हब में और आज मैं आपको डिटेल में रिव्यू करूंगी प्यूरेट के कॉपर वाटर प्यूरिफायर का ऐसे मैंने ये प्यूरिफायर की अन्वाक्सिंग और इंस्टॉलेशन की वीडियो दो महीने पहले बना दी थी पर मैंने सोचा पहले मैंसे खुद रियूस कर लेती हूं फिर आपको रिव्यू करती हूं तो आज 2 महिने बाद मैं आपको इसका रिव्यू दे रही हूँ ऐसे मैंने ये Purify इसके लिया था क्योंकि मुझे इसमें RO प्लस UV प्लस MF Purification के साथ Copper Charge Technology मिल रही थी क्योंकि Copper में आपके Antimicrobial, Antioxidant और Anti-Informatory Property होती है जो आपके Metabolism को तो Improve करती है बलकि आपके Immunity को भी Boost करती है इसलिए मैंने ये Purify लिया था तो चलिए अब हम इसकी Unboxing करते हैं तो ये सब चीजे हमें इस Purify में मिल रही है और इस Purify के साथ मुझे One Year की Renty भी मिली है ये Bottle रखने का Stand है जिसे आप बहुत इज़ी रिमूव कर सकते हैं अपने Purify से जब इस पे आपका पानी कठा हो जाता है Next अब हम इस Box को Open करते हैं तो चलिए अब हम देखते हैं इस Box में क्या है तो सबसे पहले हमें इसमें एक Manual मिल रही है जिसमें लिखा है कि हम इस Purify को कैसे यूज़ कर सकते हैं और देखते हैं हमें इसमें क्या मिल रहा है और इसमें आपको एक Manual Null मिल रहा है जिसकी Help से आप अपने Filter से बिना Electricity के पानी रिमूव कर सकते हो और ये एक External Sedimentary Filter मिल रहा है जिसमें ये भी लिखा है कि आप इसे कैसे Clean कर सकते हो ये एक Pipe मिल रही है और ये कुछ ये Tape सी है और ये कुछ Accessories मिल रही है आपकी Purifier को Filter से Attach करने के लिए और अब Main चीज जो हमें इसमें मिली है इस टबे में वो है हमारा Purifier तो ये है हमारा Purifier पूरिट के इस Purifier में आपको 7 Stage of Purification के साथ 8 लिटर की वाटर क्वेस्टी मिलती है इसमें आपको RO, UV, MF Technology के साथ Copper Charge Technology भी मिल रही है जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था Copper में Antimicrobial, Antioxidant Property होती है इसलिए Copper आपकी Immunity को Boost करता है और Digestion को भी Boost करता है और Help करता है आपकी Obesity को Reduce करने में आगर मैं इसके उपर की साइड आपको दिखाऊं तो आपको कुछ Indicators दिख रहे होंगे ये Indicator की Health से आपको पता चलता है कि आपका Tank Full है या नहीं अगर ये Green Light Show करेगा मतलब आपका Tank Full है तो अगर ये Red Light Show करेगा मतलब आपका Tank खाली है उसी तरह से आपको ये Filter Change करने या Copper Change करने का Green, Blue और Red Light से Indicator करता है और ये Purifier आपको Filter की Expiry होने से 15 दिन पहले ही बता देता है और इस Filter में आपको Dual Dispenser को Option मिल रहा है जिससे हम अपनी Choice के According Copper Charge RO Water और Normal RO Water में से कुछ भी Juice कर सकते है तो इस तरह से अगर हम इस Button को Press करते हैं तो आपका यहां से पानी निकलता है पर इसका Copper Charge RO Water सिर्फ तभी आता है जब Water Supply इससे Connect हो जैसे हमने अपना Filter Fresh Water से Attach किया है तो मुझे Copper Charge RO Water तभी मिलता है जब मेरे यहां Fresh Water आ रहा होता है पर RO Water को आप कभी भी निकाल सकते हैं और इसके Manual की Help से तो आप Without Electricity भी Purify Water निकाल सकते हैं और यह Filter आपका 1 लिटर पानी Purify करने के लिए कम से कम 650 ml Water Waste करता है और इसके Ending में आपको यह एक Flap दिखेगा यह एक Bottle रखने के लिए होता है और आप इसे Easily Clean और Remove कर सकते हैं और अगर मैं इसकी Side की तरफ दिखाँ तो आपको कुछ LED Indicators की Guide मिलेगी देखने को जिसकी Help से आप Identify कर सकते हैं कि आपके Filter में क्या Problem हो रही है पावर कंस्यूम करता है तो अगर मैं अब आपको अपना Experience Share करूँ तो दो महीने यूज़ करने के बाद मुझे ये Purifier बढ़िया लगा क्योंकि मेरे यहां की Water Supply का TDS Value बहुत जादा था और इस Purifier को लगाने के बाद वो Normal Range पे आ गया और इसमें मैं Copper Charge Water और Normal Range Water में से कुछ भी यूज़ कर सकती हूँ बस मुझे इसमें एक कौन देखने को मिला कि इसमें जो हम Copper Dispenser है वो सिफ रनिंग वाटर के साथ यूज़ कर सकते है बट ओर आल ये एक बढ़िया Water Purifier है और अगर आप इसे Purchase करना चाहते हैं तो नीचे दिये लिंक से कर सकते हैं आपको ये Purifier Amazon में 21,990 रुपीस में मिल जाएगा और इसका लिंक आपको हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वहाँ से आप डारेक इस Purifier को Purchase कर सकते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक, शेर और सबस्क्राइब माई चैनल और प्रेस बेल आइकन अब मिलते हूँ आपको किसी नए वीडियो में किसी नए प्रोड़क के रिव्यू के साथ